हेलो जी, नमस्ते, कैसे हैं आप? स्वागत है आप सभी का। तो देखिए, मैं बबीता आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ फ़िश करी। तो इसके लिए देखिए, आप जैसे चाहें, जो भी चाहें वो मछली ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक चम्मच लाल मिर्च मैरिनेट करने के लिए और देखिए आधा चम्मच हल्दी और ये आधा चम्मच मैंने ये नमक ले लिया है। अब हाथों की सहायता से देखिए अच्छे से इसको मिक्स करना है, मैरिनेट करना है हमें। सभी पर ये इस तरह से हल्दी, मिर्च और नमक को अच्छे से लगा लेना है अच्छी तरह से। और अब मैं थोड़ी देर के लिए इसको ढक के रखने वाली हूँ। तो देखिए अब मैंने ये फ़िश करी बनाने के लिए तीन बड़े साइज़ के प्याज, दो टमाटर, दो हरी मिर्च और कुछ लहसुन की कलियों को ले लिया है। प्याज और लहसुन को मैं एक जगह पीसने वाली हूँ और टमाटर अलग और कढ़ाई मैंने रख दी है देखिए। और इसको मैं सरसों के तेल में बनाने वाली हूँ क्योंकि जो मछली का स्वाद है, फ़िश करी जो सरसों का तेल होता है उसमें बहुत अच्छा स्वाद आता है। तेल गर्म हो चुका है और मैंने साइड से भी कर लिया है। अब मैं एक एक करके जो ये फ़िश के टुकड़े हैं मैं इसको फ्राई करने वाली हूँ। फ्राई ज़्यादा या कम आप अपने इच्छा के हिसाब से कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। मैं इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करूँगी, थोड़ा कम ही फ्राई करने वाली हूँ। तो देखिए अच्छे से मैंने ये चार पीसेस को थोड़े थोड़े करके ये पीस मैं फ्राई करने वाली हूँ, क्योंकि मैं इसी तेल में सारी मछलियों की जो करी है वो भी इसी तेल में बनाने वाली हूँ। तो देखिए मैं धीरे धीरे इनको ये होने एक साइड से होने लगी हैं और धीरे धीरे मैंने इनको साइड चेंज करनी शुरू कर दी है और अच्छी तरह से देखिए ये पक भी चुकी है। बस ज़्यादा नहीं पकाना इनको, थोड़ी देर के लिए ही इनको फ्राई करना है। तो ये फ़िश फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसको प्लेट में निकाल लेती हूँ। ध्यान रखें ज़्यादा इसको फ्राई करके ये थोड़ा सा इसमें कड़वाहटपन हो जाता है इसलिए। तो देखिए चार पीसेस मैंने फ्राई कर लिए हैं, बाकी के पीस भी मैंने ये डाल दिए हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना फ़िश को फ्राई करेंगे। अगर ज़्यादा पसंद है फ्राई करना तो ज़्यादा करिए। मैंने इनको बहुत ही हल्का फ्राई किया है। और यहाँ पर देखिए ये भी फ्राई हो चुकी हैं। सारी फ़िश मैंने इसी तरह से फ्राई कर ली है। तो आइए अब कुछ खड़े मसाले इसमें छोड़ते हैं। तो देखिए खड़े मसालों में सबसे पहले मैंने ये दालचीनी का टुकड़ा, एक इलायची, लौंग और कुछ काली मिर्च डाल दी हैं और बाद में ये दो तेज़पात के पत्ते भी मैंने डाल दिए हैं।
उसके बाद लहसुन और जो प्याज का पेस्ट था वो भी मैंने ये फ्राई करने के लिए डाल दिया है। अच्छी तरह से चलाकर इनको फ्राई करना है। और ये दो हरी मिर्च थी जिसमें से मैंने दो टुकड़े करके उनको बीच में से काट लिया है, ये मैं डाल दी। हरी मिर्च से क्या होता है, थोड़ा सा जो ग्रेवी का स्वाद है वो थोड़ा बढ़ जाता है। और देखिए प्याज भी ये भुन चुकी है। उसके बाद जो दो टमाटर का पेस्ट था वो भी तैयार हो चुका है, मैंने डाल दिया है इसमें। अच्छी तरह से इसमें मिक्स करके देखिए पका लेना है मुझे। थोड़ी देर मसाले में, थोड़ी देर प्याज में मैं इसको फ्राई करने वाली हूँ। उसके बाद ही मसाले और डालूँगी मैं। तो देखिए एक चम्मच मैंने ये लाल तीखी मिर्च ले ली है, क्योंकि पहले भी मैं डाल चुकी हूँ। और ये आधा चम्मच हल्दी ग्रेवी के लिए। और देखिए एक चम्मच भर के मैंने ये धनिया पाउडर लिया है। और ये नमक स्वाद के अनुसार ग्रेवी के हिसाब से डाला है मैंने। और अच्छे से इसको फ्राई कर लिया है। और थोड़ा पानी डालकर मैं इसको चलाने वाली हूँ, क्योंकि मसाले लगने का भी डर रहता है। थोड़ा सा पानी अगर इसमें डाल के चलाएंगे तो अच्छे से मसाला भी फ्राई हो जाएगा। उसके बाद देखिए ये मैं कश्मीरी लाल मिर्च इसमें इस्तेमाल करने वाली हूँ। थोड़ा ग्रेवी का कलर चेंज हो जाता है इससे, थोड़ी ग्रेवी अच्छी हो जाती है। तो ये एक चम्मच के करीब मैंने ये, एक छोटी चम्मच के करीब मैंने ये इसका इस्तेमाल किया है। और अच्छे से इसको भी मसाले में मिक्स कर देना है। अब देखिए पाँच से छः मिनट के लिए मैं मसाले को ढककर पकाने वाली हूँ, जिससे मसाला अच्छी तरह से पक जाए। तो देखिए थोड़ा पानी डालकर मैंने इसको ढककर रखा था और मसाला भी अच्छे से देखिए तैयार होने लगा है। कितनी अच्छी खुशबू आ रही है इसमें और मसाला भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब मैं थोड़ा ग्रेवी के हिसाब से इसमें पानी ऐड करने वाली हूँ। आपको ग्रेवी जिस तरह से भी पतली ग्रेवी रखनी है या थोड़ी सी गाढ़ी ग्रेवी रखनी है, ग्रेवी के हिसाब से आप इसमें पानी ना, पानी डालें। और अब ग्रेवी में एक उबाल आने तक मैं इसको अच्छे से ये पक जाएगी, उसके बाद मैं इसमें फ़िश ऐड करूँगी। तो देखिए काफ़ी ग्रेवी कम हो गई है, मसाला अच्छी तरह से पक गया है। तो ये जो फ़िश है फ्राई कर, करी हुई, अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ। एक पीस इसको बहुत आराम से मैं इसमें रखने वाली हूँ और ज़्यादा मैं इसको नहीं चलाऊँगी।
बिल्कुल अच्छे तरह से सारी ये फ़िश रख दिए हैं और जो ये फ्राई वाला तेल बचा हुआ था प्लेट में, वो भी मैंने ये ऊपर से डाल दिया फ़िश के ऊपर। और अब देखिए हल्के हाथ से इसको मैं ये ग्रेवी में थोड़ा सा चमचे की सहायता से थोड़ा सा अच्छी तरह से इसको नीचे के साइड कर दूँगी। और अब दस मिनट के लिए मैं इसको ढक कर रखने वाली हूँ, चलाऊँगी बिल्कुल भी नहीं। तो आइए देखते हैं। तो देखिए फ़िश करी बनकर रेडी हो चुकी है। कितनी अच्छी खुशबू आ रही है और ग्रेवी भी। देखिए ग्रेवी ना ज़्यादा पतली है, ना ज़्यादा गाढ़ी है। आप अपने हिसाब से ग्रेवी किस तरह से ग्रेवी आपको पसंद है, उसी तरह से आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। और अब थोड़ा सा इसको हरे धनिए से गार्निश कर देते हैं। धन, हरा धनिया जो है फ़िश करी के स्वाद को और बढ़ा देता है। धनिया भी ऐड कर दिया तो आइए सर्व करते हैं। तो देखिए मैंने चलाया नहीं है और फ़िश करी भी बनकर रेडी हो गई है। एक एक पीस बिल्कुल ऐसा ही है, टूटा नहीं है बिल्कुल भी। थोड़ा ध्यान से बनाएँ फ़िश को, ज़्यादा ना चलाएँ। तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी? अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैंने इसको देखिए रोटी सलाद से सर्व किया है। प्लीज़ प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें और एक बार मेरी तरह से ज़रूर ट्राई करें फ़िश करी बनाना। तो देखिए कितना अच्छा स्वाद है इसका।